सर क्या कोई नया सिलेबस आ सकता है? तो हाँ आ सकता है। क्या सिलेबस में परिवर्तन हो सकते हैं इस बार junior accountant में? तो गाइज हो सकते हैं, क्योंकि ये जो सिलेबस था ये आरपीएससी के हिसाब से था। अब इस परीक्षा को कर्मचारी चयन बोर्ड ले रहा है, तो कर्मचारी चयन बोर्ड अपने हिसाब से इसमें कुछ परिवर्तन कर सकता है। अब देखना यह है कि इसमें क्या परिवर्तन किए जाते हैं, क्या कुछ कॉमर्स के सब्जेक्ट इसमें और ऐड हो जाते हैं या नहीं होंगे, तो क्या परिवर्तन हो सकता है। फिलहाल मुझे लगता है आप लोगों को उस पर दिमाग नहीं लगाना चाहिए, नहीं लगाना चाहिए आपको उस पर दिमाग कि यार नया सिलेबस क्या होगा। अरे किसी भी सिलेबस में कॉमर्स का junior accountant का पेपर है तो अकाउंट्स, इकोनॉमिक्स, बिजनेस नहीं आए तो मुझे लगता है संभावना नहीं है। बिजनेस हो सकता है हट भी जाए, लेकिन ऑडिट नहीं हटेगा। तो अकाउंटेंसी, इकोनॉमिक्स, ऑडिट तो आना ही आना है, तो इसलिए आप निष्फिक्र रहो।